यूपी के महोबा में भारत की पाकिस्तान से हुए युद्ध का इक्यानवां वर्ष विजय दिवस के रूप में मनाया गया। पाकिस्तान को करारी मात देकर 1971 में भारत को ऐतिहासिक जीत दिलाने वाले सभी शहीदों को आज पूर्व सैनिक और गणमान्य नागरिकों ने शहीद राकेश चौरसिया की समाधि पर भावभीनी श्रद्धांजलि दी और उनके स्मृति में बरगद और पीपल के पौधे लगाकर विजय दिवस मनाया। साथ ही तमिलनाडु हेलीकॉप्टर हादसे के बाद जीवन मृत्यु के संघर्ष करने के बाद शहीद हुए ग्रुप कैप्टन वरूण सिंह की आत्मा की शांति के लिए दो मिनट का मौन रखा। महोबा में अमर शहीद राकेश चौरसिया के समाधि स्थल पर अखिल भारतीय पूर्व सैनिक कल्याण परिषद के अध्यक्ष रवीन्द्र सिंह और अन्य पूर्व सैनिकों ने इस मौके पर 1971 के युद्ध में दुश्मन के दांत खट्टे करने वाले पूर्व फौजी कृष्णा शंकर जोशी, कारगिल शहीद जगदीश यादव के भाई दयाशंकर शहीद दिनेश बुधौलिया के भाई सतीश कुमार, शहीद राकेश के पिता ज्ञानदास चौरसिया, समाज सेवी तारा पाटकर और जागेश्वर चौरसिया को शॉल उड़ाकर सम्मानित किया। सम्मान लेने के बाद कृष्णा शंकर जोशी ने कहा कि उस ऐतिहासिक विजय को आज 50 साल हो गए हैं। अभी हमें अभी लगता है कि जैसे ये कल की बात है। सभी रिटायर्ड फौजियों ने शहीद जवानों को याद करते हुए सभी भारतीय शहीद सैनिक अमर रहे के नारे लगाए। इस मौके पर मनोज तिवारी, शहीद राकेश चौरसिया के भाई सुरेश प्रदीप, कुलदीप भटनागर, अरुण विनय तिवारी, राजेंद्र कुमार, प्रदीप शुक्ला, सुनील साहू, गया प्रसाद, प्रेम साहू, सुशील समेत तमाम लोग मौजूद रहे। अपडेट मीडिया के लिए महोबा से संदीप कुमार की रिपोर्ट।